एवरीवन, मैं Ganesh आप सबका स्वागत करता हूं एक बार फिर से हमारे इस YouTube channel learn with Ganesh में। गाइस, आज मैं आप सबके लिए एक बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ लेकर आया हूं, एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी लेकर आया हूं, जिसमें आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि cbse का सिलेबस जो है वो कम कर दिया गया है। जी हाँ, cbse का सिलेबस कम कर दिया गया है। और कम किस किस के लिए किया गया है, तो नाइन्थ से ट्वेल्थ तक के बच्चों के लिए सिलेबस जो है वो कम किया गया है। तो चलिए हम देखते हैं कि क्या-क्या चीज़ें जो हैं सिलेबस से कम किया गया है। तो उसको जानने के लिए आप गूगल पर जाकर C B S E academic dot N I C dot in search करेंगे और जैसे ही आप इसको सर्च करेंगे आप cbse के ऑफिशियल वेबसाइट पर पहुंच जाएंगे। यहाँ पर पहुंचते ही आपको ये इस तरीके का इंटरफेस खुलेगा और आप यहाँ पर आएंगे जहाँ पर तीन ऑप्शन आपको दिखेगा, academic, training and skill education. तो इन तीनों में से आपको जो है एकेडमिक पे ऑप्शन पे क्लिक करना है और इसके ऊपर क्लिक करते ही आपके पास यहाँ पर इस तरीके का इंटरफेस खुलेगा जिसमें आपको फिर से क्लिक करना है ये रिवाइज्ड एकेडमिक करिकुलम। इसके ऊपर आप क्लिक करते ही आपके पास जो है ये एक मैसेज आएगा कि डाउनलोड करिए इस डॉक्यूमेंट्स को, और जैसे इसको आप डाउनलोड करेंगे तो ये जो है एक ऑफिशियल अनाउंसमेंट है cbse board द्वारा कि जो नाइन्थ टू ट्वेल्थ के जो बच्चे हैं उनके लिए जो है सिलेबस वो कम कर दिया गया है। ये जो एक नोटिफिकेशन जो रिलीज़ किया गया है 27 जुलाई को रिलीज़ किया गया था ये, जिसमें ये बताया गया है कि वर्ल्ड में जो महामारी फैली हुई है, जो कोरोना वायरस का जो प्रकोप है, उसकी वजह से चूँकि स्कूल वगैरह बंद हैं और क्लासेस नहीं हो पा रही हैं, इसलिए बच्चों के ऊपर से बर्डन कम करने के लिए, सिलेबस का बर्डन कम करने के लिए cbse ने क्या करा है कि सिलेबस को कम करने का निर्णय लिया है। तो अब सिलेबस कम क्या-क्या हुआ है, तो इसको जो है आप यहाँ नीचे आएंगे थोड़ा सा, तो यहाँ पर आपको ये लिंक दिखेगा, the revised syllabus are available at this link. इस लिंक पर आप क्लिक करेंगे तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको यहाँ पर इस तरीके का कुछ इंटरफेस दिखेगा, जिसमें आपका पहले नाइन्थ और टेंथ के बच्चों के लिए है और सेकंड जो लिंक है उसमें जो है आपका इलेवेंथ और ट्वेल्थ के लिए। तो आप जिस भी क्लास के बारे में चेक करना चाहते हैं उसके ऊपर क्लिक करेंगे। मैं यहाँ पर आपको इलेवेंथ और ट्वेल्थ के बारे में बताता हूँ। जैसे ही आप इलेवेंथ और ट्वेल्थ वाले पे क्लिक करेंगे इस तरीके के कुछ चीज़ें खुलेंगी। तो सबसे पहले आपको जानना क्या है कि डिलीट क्या-क्या किया गया है आपके सिलेबस से, ठीक है, ताकि जो भी सिलेबस था उसमें से अगर कुछ चैप्टर निकाल दिया गया है तो अगर उसके बारे में पता चल जाएगा तो आप ये समझ जाओगे कि आपको पढ़ना क्या-क्या है। तो डिलीट वाला पोर्शन जो है यहाँ पर आपको देखिए ये दिखा रहा है सर, Curriculum deduction detail delete portion, ठीक है। तो इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ आपको क्लिक करते ही ये देखिए इस तरीके का कुछ इंटरफेस दिखेगा, जिसमें आपके ऑल सब्जेक्ट्स, अलग-अलग जो सब्जेक्ट सब्जेक्ट्स हैं इलेवन ट्वेल्थ में, उन सब के बारे में बताया गया है कि कौन से सब्जेक्ट में क्या-क्या चीज़ें हटाई गई है। जैसे मैथमेटिक्स में आप देखना चाहते हैं कि क्या हटाया गया है, हिस्ट्री में क्या हटाया गया है, या फिर जो है पॉलिटिकल साइंस में क्या हटाया गया है, तो आप इन सब चीज़ों के बारे में देख सकते हैं। तो मैं चलिए आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, मैं आपको पॉलिटिकल साइंस के बारे में दिखाता हूँ कि पॉलिटिकल साइंस में क्या-क्या चीज़ें कम किया गया है। जैसे आप इसको क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको एक डाउनलोड का ऑप्शन आएगा, आप इसको डाउनलोड कीजिएगा और यहाँ पर देखिए आपको इलेवेंथ क्लास में क्या-क्या चीज़ें कम किया गया है उसके बारे में बताया गया है। तो बुक नंबर फर्स्ट जो है इलेवेंथ की, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन एट वर्क, इसमें जो है यूनिट नंबर सिक्स और यूनिट नंबर सेवन को कम्प्लीटली डिलीट कर दिया गया और इसमें ये चैप्टर के नाम भी लिखे गए हैं, ठीक है। देन नीचे आप देखोगे तो सेकंड बुक पॉलिटिकल थ्योरी में से आपका तेरह, चौदह और पंद्रह ये तीनों चैप्टर जो है डिलीट कर दिया गया, सिटीजनशिप, नेशनलिज्म और सेकुलरिज्म, ये तीनों चैप्टर कंप्लीटली डिलीट कर दिया गया इलेवेंथ की बुक से पॉलिटिकल साइंस की। देन अगर आप देखेंगे ट्वेल्थ की बुक में क्या-क्या डिलीट किया गया है पॉलिटिकल साइंस से, तो आप यहाँ पर ये देख सकते हैं। बुक फर्स्ट से क्या डिलीट किया गया है, तो बुक फर्स्ट में जो है कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड पॉलिटिक्स, इसमें से unit number six security in the contemporary world completely deleted and seven environment and natural resources, ये भी कम्प्लीटली डिलीट कर दिया गया है। वहीं अगर सेकंड बुक में देखें पॉलिटिकल साइंस की, तो इसमें भी दसवां, ग्यारहवां, चौदहवां और पंद्रहवां जो चैप्टर है ये आपका डिलीट कर दिया गया, कम्प्लीटली डिलीट कर दिया गया है। और ये जो डिलीटेड चैप्टर हैं ये तो ना आपके बोर्ड एग्ज़ाम में आएंगे और ना ही आपको इसके ऊपर असाइनमेंट बनाने को दिया जाएगा, ठीक है। तो चलिए आज मैं यहीं पर इस वीडियो को समाप्त करता हूं, क्योंकि इस वीडियो में मैं पूरे सब्जेक्ट के बारे में डिटेल में नहीं बता पाऊंगा। हाँ, आप लोगों के लिए अलग से एक एक सब्जेक्ट के बारे में डिटेल में लेकर आऊँगा कि आप कहाँ, आपके सब्जेक्ट में अब क्या-क्या पढ़ना रह गया है, ठीक है। तो चलिए हम इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।